हे माता दुर्गा यह जो भक्त आपके इस वीडियो को देख रहे हैं आपसे हाँ जोड़कर निवेदयन है कि इनके जीवन में भी जो दुख दर्ध हैं उन्हें खतम कर दो यह भक्त बहुत दयालू है पिरी भक्तो जब आपके उपर नव दुर्गा की किरपा होती है तो यह संकेद मिलना शुरू हो जाते हैं दोस्तो इस संकेद से आप पता कर सकते हैं कि दुर्गा आपके साथ में है या फिर नहीं दोस्तो आप भी बहुत सारे लोगों के मन में प्रस्न होते हैं कि हम कैसे पता करें कि माता रानी हमारे साथ मैं ही क्या नहीं हम कैसे पता करें कि मा रात के समय मता रानी क्या अमारे घर में आती हैं कि नहीं क्योंकि सब के मन में यही सवाल होते हैं सब चाहते हैं कि उनके घर मा आये और जानकारी में आज के इस वीडियो में बताएंगे दोस्तों बड़ा मूर्क होगा बड़ा अग्यानी होगा इसे जो इस ग्यान को राप् नहीं बताएगा यह जानकारी सब आप से चुपाना चाहते हैं तो दोस्तों मातारानी अह अपने होने का एसास अपने सभी वक्तों को कराती हैं चाहिए उनके छोटे वक्तों या फिर चाहिए बड़े भक्त अपने सभी वक्तों को मातारानी अपने उने का एसास सभी को कराती हैं क्योंकि मातारानी परम सक्यो परम देवी हैं मातारानी नौरात के पूरे दिन अपने सभी वक्तों के साथ सूच्म रूप एवं उर्जा रूप में रहती हैं सक्त रूप रहती हैं दोस्तों इस पाँच संकेत से आप पता लगा सकते हैं माता का कर सकते की मा दुरगा आपके साथ में हैं और साथ संकेत बताते हैं की माता रानी आपके घर में आ चुकी हैं तो सरप्रतम इस वीडियो में यह जानेगे दोस्तों की हम कैसे पता करें की माता रानी हमारे साथ में हैं इसके बाद इस व मारे साथ में होती हैं तो इस पिरकार के पांच संकेत मिलते हैं कौन-कौन संकेत आईए थोड़ा से वीडियो को ध्यान दो सुनिए अगर आप भी चाहते हैं कि माता रानी आपकी सबी मनों कामना को पूल करे तो दोस्तों कमेंट बाक्स में जरूर लखना जै माता दी आपका हमारे गर में स्वागत है तो आईए जानते हैं उन विशेश संकेतों को जो जब माता रानी आपके साथ होती हैं तो यह पांच संकेत मिले आएं आपको पूजा के दोरान आंसू आने लगे वैसे दोस्तों हम डेली की पूजा करते लेकिन आंसू नहीं निकले लेकिन नवर के दौरान ऐसा लगने लगे कि कोई आपके पीछे में खड़े हैं तो समझ जाना माता रानी आपके साथ में हैं हमेशा आपके साथ में हैं वह उरजा सुरूप बन कर सक्त रूप सुरूप कर प्रथम संकेत दूसरा संकेत की अगर जुगनु टिम्ट में आते हुए आपके कपड़ या सरीर में चिपक जाए तो समझ जाना मातारानी आपके साथ में है क्योंकि दोस्तो जुगनु को जुगिन कहा जाता है यह मातारानी की परम से विका जहां पर मातारानी की सक्तियां होती है उर्जा सुरूब होती है, वहाँ पर जाकर सुता ही चिपक जाती है तो आपके साथ मैं मातारानी रहेगी तो आपके सरीर में सुता उर्जा सक्त जागरत हो जाएगी तो यह जाकर जबरदस्ती चिपकने लगती है यह दूसरा संकेत है हे रात में अचानक चटकेस के साथ आपकी नीन खुल जाए तो समझ जाना मतारानी आपके साथ में है और मतारानी आपको जगाना चाहती है मतारानी आपको कुछ संकेत देना चाहती है इसके बाद चौथा संकेत है कि आपके घर आसपास अगर इत्र लोबन या धूप चमेली या फिर अनपुस्ब जो कि आपके घरों के आसपास में नहीं पाई जाती हैं लेकिन फिर भी आपके उसकी सुगंद आ रही है तो समझ जाना चाहिकी मातारानी आपके साथ हैं मैजू दोस्तों जिसकी सुगंद हमने कभी नहीं ली जो कि हमारे घरों के आसपास नहीं होती है तो इस संकेत से भी आप पतार लगा सकते हैं कि मातारानी आपके साथ में हैं हम पांचवा संकेत जानते हैं नवरात के दौरान अगर आपको सुपन में कोई छोटी करन्या दिखाई देती है क्योंकि छोटी कन्या को देवी ही रूप माना जाता है तो नवरात में अगर आपको छोटी कन्या दिख जाए फिर लाल वस्त दिख जाए लाल कलर की जंडा दिख जाए तो समझ जाना की मतारानियाग के साथ में है इसी के साथ अगर जोती बत्ती जलते समय अगर एक खास आकार जोती बत्ती में बनने लगे तो समझ जाना अच्छी माता रानी आपके साथ में है माता रानी रात में संकेत अवस ही अपने सब बक्तों को दिखाती है यह तो अभी आपने जान लिया कि माता रानी साथ हैं तो यह संकेत मिलते हैं अभी हम यह जानेंगे कि तब कौन से संकेत मिलते हैं जब माता रानी हमारे घर में ब्राजमान हो चुकी है तब कैसे पैचानेंगे मैं आपको अब बताऊंगा आप इन संकेशों से पता लगा सकते हैं कि माता रानी आपके घर में आ चुकी है और फिर माता रानी आपके घर में आ जाये तो जल्दी आपके घर दोस्तों जो दोख है हुए कर जाते हैं और आपके दिल दुगने राच्चोगनी तरक्की होती है अधिकतल लोग जब माता रानी उनके घर में आती है पिरवेश करती है तो उने पता नहीं होता दोस्तों इन लच्छों से आप पता कर सकते हैं कि माता रानी आपके घर में आती है फिर दोस्तों आपको अपने पूजा पाट में रोज एक पुस्व कोई भी माता रानी को मा दुर्गा हमें त्रणत दिखा देती है इस समय गलत कार्म करने से चैतन होने का अर्माता whether weeping अगर हमें बुरा कर्म करें तो बुरा पढ़लाएं भी तक्रस्काल दिखाती है दंर्दभी करती है दॉराद के पूरे 9 दिन पूर्ड रूरू यह तुबेक विचार से रहना चाहिए, हमें नो दिनों तक छल कपट और द्रेज आत का पड़त्याग कर देना चाहिए, मा दुरका जिस गर में आती हैं, उस गर को तीरतों से भी ज्यादा पवितेमं सुद्ध कर देती हैं, वहां रहने वाल सभी लोग की बुद्ध मक्त में हो जाता है और गर एक आदम सांत रहता है, आप भी अपने घर में चेक करना, या अगर साथ में से कोई भी एक संकेत आपको मिलने लगे, तो समझ जाना माता रानी आपके घर में आ चुकी हैं, संकेत को बताते हैं, पहले अभी तक आपने अमारे वीडियो को लाइक नहीं किय तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्क्राइब जरूर कर लेना, राजफल का ग्यान चैनल का मकसद जानिये, जन कल्यान करना, कई बार माता रानी अमारे घर में ही पिरवेस कर ब्राजमान हो जाती हैं, लेकिन हम अपनी ही मुर्खता के काराने से पहचान नहीं पाते हैं, मा मारे में बिस्तार से बताएंगी कौन कौन से फिल फल फिर प्राप्त होते हैं, अगर आप माता रानी के सच्चे बगता हैं, तो वीडियो को ध्यान से सुनिये, इसमें आपको बड़े काम की बात बता चलें, अगर बार बार आपके घर में गव माता का आना, जिस घर में मा जिए गुमती रहती हैं, वहां से नौ दिनों तक नहीं बागती हैं, तो समझ जाना कि माता रानी आपके घर में आच चुकी हैं, दूसरा संकेत, मदमक्की क्या घर में आना, देखी मदमक्की को मा दुर्गा की प्रामणी सुरूप कहे गए, जिस घर में नवरात में मदमक की आती है तो समझ जाना उस घर में माता रानी आ चुकी है क्योंकि जो मदमक्की यहां पर मा दुर्गा के सुरूप काये गए और अपने पूर्ड शुरूप के दर्सन के लिए अर्थाद नौ दुर्गा के दर्सन के लिए सेपका बनकर आती है तो समझ जाना आपके घर में म अगर जोत की लव तीव गट से जल रही है तो समझ जाना जोत की समय स्वहम मातारानी खड़ी है और आपको भी आत्मा से मातारानी होने का एसास होगा तो इस संके से भी माता कर सकते हैं कि मातारानी आपके घर में आ चुकी है क्योंकि जब भी जोत की प्रिचन रूब में जल पूल बनने लगे तो समझ जाना नौ दूरगा माता आपके उपर बहुत परसंड है आपके उपर वह पूर रूप से किरपा बरसा रही हैं और माता रानी आपके गर में आ चुकी है अब आपको सबी कश्टों को दूर करके माता रानी इस लोक से फिर जाएगी अर्थार आप के गर से जाएगी पांचमा संकेर बताते हैं कि बार-बार गर में आकर काले चीटी निकलने लगे अगर काले चीटी समू में भर से निकल रहे हो और रास्ता काट रहे हो तो समझ जाना माता रानी आ चुकी है छटवा संकेर अचाना इस जैसा कोई सुगन आने लगे त्वीप मातारानी आपके घर में आ चुकी है, स्वात्तवा संकित, फटे कप्ले पहने अगर कोई आजाए तो समझ जाईना मातारानी की, आपके दूआरा है आज़ा कबन कर आ गई चुकी है, नौरात में कोई आज़ा काय तो खाली आन मत बेजाने देना, क्योंकि स्वाइम माता रानी परिक्षा लेने इनके हमारे घर में आचक बनकर आ जाती हैं तो यह साथ संकेत बताती हैं माता रानी आपके घर में आ चुकी हैं और आप से काफी प्रसन हैं लेकर दोस्तो चलिए जाने लेते हैं कि जब माता आपके घर में जाए तो कौन कौन स सोएं बलकि जमीन पर सोएं नवरात में सुदव साथ में बोजन ही करना चाहिए इस दोरान ताम से बोजन प्याज लाशन मास मदरा सराबाद का सेवन करना कला था इसलिए इससे बच कर नवरात में रो जाना कम से कम एक कन्या और स्रद्दा बाव से बोजन कराएं और अस्ट का समान करें अब ब्रत सब्दों का प्रयोग भी ना करें नौराथ की दौरान बाल और नाकून नहीं काड़ना चाहिए खासकर जो लोग नौराथ का ब्रत रखते हैं वह इस नियम का बिसेज ख्याल रखें मातरुगा आप से किसी बात का लेकर रुष्टन हो सकती है क्यों बस इतना ही हम मिलेंगे किसी नए और खास जानकारी के साथ जैमाता दी